हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चॉइस कीच्छन आज मैं बनाने जा रहे हूं मसाले वाली बैंगन की सबजी जो की देखने में तो बहुत ही डिलीशज है और खाने में उससे भी जादा तो यह मैंने बनाई है जो छोटे वाले बैंगन होते हैं उससे आप इसे भरमा बैं करते हैं इसके लिए मैं चोटे वाले बैंगन होते हैं यह लिए और इने मैं अच्छे से दो लिया था अब इने मैं बीच में से कट कर दूंगी यह देखे इस तरीके से ताकि अगर इसके अंदर कोई कीड़ा वागेरा हो तो वह भी दिख जाए और दूसरा रीजन यह है क कि इस तरीके से हम कट करेंगे तो पूरे बैंगन के अंदर हमारे मसाले की जो ग्रेवी है उसका टेस्ट आ जाएगा तो इस तरीके से में सारे बैंगन को अपने कट कर लोगी यह जो सबची है बहुत ही टेस्टी लगती है आप इसे लंच बॉक्स में दे सकते हैं बच्च बैंगन को fry करेंगे हमें मतलब 50-60% तक इसको फ्राई करना है और बाकी जो है हम इसके मसाले के साथ इसे कुप करेंगे तो बस इन्हें अलट पलट के हम फ्राई करेंगे और दो मिनट के लिए हम इस पर लिड लगा देंगे और इसे कुप होना देंगे तो अच्छे से देखे मैंने इनको ओयल में कोट कर लिया है अब इसकी लिड लगा दूगे मैं और इसे दो मिनट के लिए एक साइट से होने देंगे दो मिनट के बाद देखे एक साइट से हमारे हो गए है कलर इनका चेंज हो गया है अब बस पलटके एक बार और दूसरी जुरत नहीं पड़ेगी तो बस अभी नहीं भी अच्छे से देखिए अलट पलट दिया है मैंने आप भी दिन ठक के दो मिनट के लिए और कोप कर लूँगी तो यह देखिए दो मिनट के बाद हमारी बैंगन जो है सॉफ्ट हो चुके हैं अराउंड 50-60% तो अब हम इने नि काल लेती हूं और यहां मैंने बच्चे हुए तेल में डाल दिया है एक तेजपत्ता एक काली इलाईची बड़ी वली जो होती है और साथ ही डाल दिया है जीरा इनको अच्छे से भून लेंगे मतलब जीरा हलका सा रोस्ट हो जाए उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे और सात् ही मैं यसमें डालरी हूं दो सुखी लाल मिड्च भी अगर अब तीखा खाते हैं तो यहश्ट स्किप कर सकते हैं मैंने इसमें ग्रीन चीली नहीं डाली है इसलिए में सुखी लाल मिट टाले है और यहां मैंने अनियन डाल दिया है और अनियन को अच्छे से भूनेंगे जब तक कि यह हलका सा सुनहरे कलर का नहीं हो जाता है तो यह देखे कलर चेंज हो गया है अनियन का अब इसके अंदर हम डाल देंगे अजरेकलेसन का पेस्ट एक चमच और अच्छे से इसे भी भून लेंगे तो यह देखे यह भी मैंने भून दिया है अब इसके अंदर हम एड़ कर देंगे टमाटर तो दो टमाटर को मैंने चौप कर लिया था वह डाल रहें इसके अंदर आप चाहें तो टमाटर की प्यूरी भी इसके अंदर डाल सकते हैं बट मैंने कट करके ही डाला है और अच्छे से बस इसको मिक्स कर लेंगे और इसके अंदर डालेंगे स्पाइस तो स्पाइसिस में चाहेगा सॉल्ट टेस्ट और कश्मीरी लाल मिच एक से देड़ चमच आपको पता ही यह तीकी नहीं होती है बस कलर अच्छा आता इससे और साथ ही डालेंगे एक चमच धनिया पाउडर और एक चमच गरम मसाला और साथ ही डाल देंगे थोड अच्छे से मसाले मिक्स करने के बाद हम इसे ढखके एक से दो मिनट के लिए कुख कर लेंगे ताकि यह मसाला जो है मरा अच्छे से बुन जाए देंसे सारे मसाले मैंने अच्छे से मिक्स कर लिए और अब में लीड लगा के दो मिनट के लिए से रख दूंगी अब देके सारे मसाले मने अच्छे से बहुन गया है इसने ओयल वी रिलीजस कर दिया है तो अब मैं इसके अंदर डालूंगी एक कप पानी और इसमें एक बॉयल आने देंगे और यह जो बैंगन के सब्जी अब बहुत ही टेस्टी है जिसको बैंगन पसंद नहीं भी होंगे न वो भी बार-बार मांग की खाएंगे बिल्कुल मसालों में लिप्टेंगे वे विल्कुल यमीयमी सटेस्त तो यहाँ पर देगे बॉयल आ गया है और जो हमारी भैंगन हमें फॉय करके रखे थे वह इसके अंदर अड़ कर देंगे यह बैंगन देखे मैंने आइड कर देए और बैंगन को अच्छे से इस ग्रेवी में डिप कर देंगे ताकि जो भी ग्रेवी का टेस्ट है हमारे बैंगन में पूरे अच्छे से एब्सॉर्फ हो चाहे अबस इसे कवर करके दो से तीन मिनट के लिए हम रख देंगे मीडियम फ्लेम पे और दो से तीन मिनट के बाद देखे सब्ची हमारी बन के तयार है कितनी बढ़िया प्रेवी का कलर आया है और बैंगन भी हमारे कुप हो चुके है मैं आपको कट करके दिखाती हूँ यह देखिए तो वस रिडी है हमारे मसालेदार बैंगन की सब्ची रेसिपी पसंद आयो तो चैनल को लाइक करेगा सब्सक्राइब करेगा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करेगा मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई-बाई एक घर पे ते रहें थेंक यू थेंक्स वर वाचिंग